आपके Upstocks अकाउंट में funds डालना आसान है और इसे तुरंद किया जा सकता है बस आपको इन चीजों को करने की ज़रूरत है आपके Upstocks अप में sign in करें और funds पर click करें Funds section आपको Securities या Commodities के लिए funds डालने की अनुमती देता है जब आप पैसे डालते हैं तो ये याद रखें कि Securities के लिए funding करने से आप के विल स्टॉक्स, F&O और करांसी जैसे Securities में ही ट्रेडिंग कर सकते हैं उसी तरह से Commodities के अंतरगत funds डालने से इसका इस्तमाल केवल मेटल्स, अग्रिकल्चर और आदर्स के लिए ही किया जा सकता है इसका मतलग ये हुआ कि जो funds आप Securities के लिए डालेंगे उसका इस्तमाल Commodities में ट्रेडिंग करने के लिए नहीं किया जा सकता है और उसी तरह Commodities के लिए जोड़े गए पैसो का इस्तमाल Securities में ट्रेडिंग के लिए नहीं किया जा सकता है यहाँ funds टैप के अंदर आप ये भी देख सकते हैं कि आपके Upstocks अकाउंट में कितने funds अवेलेबिल हैं आपके अकाउंट को fund करने के लिए add funds पर click करें जो funds आप डालना चाहते हैं उसे enter करने के बाद आपका bank account चुने default के रूप में आपका primary bank account पहले ही चुन लिया जाएगा और आप जो payment method इस्तिमाल करना चाहते हैं उसे चुने जबकि smart transfer, google pay और UPI free है net banking के लिए आपको प्रती transactions 7 रुपे देने होंगे आपके account में google pay के माध्यम से पैसे डालने के लिए जीपे select करें और continue पर click करें इस pop-up की दिखाई देने के बाद आपके payment को verify करने के लिए आपको आपका UPI pin एंडर करना होगा net banking के माध्यम से आपके account में पैसे डालने के लिए आपको इन चीजों को करने की जरूरत होगी आपके registered bank account की सूची में से funds transfer करने के लिए आप जो account इस्तमाल करना चाहते हैं उसे चुने याद रखे अगर आप एक गैर unregistered bank से यानि कि एक ऐसा bank account जो अप stocks के साथ link नहीं किया गया है उससे पैसे डालते हैं तो ये पैसे आपके trading account में नहीं जोड़े जाएंगे सोच रहे हैं आगे क्या होगा? इस मामले में और किसी भी earn near fail transaction के मामले में आप निश्चिंथ रहें हम आपको two working days के अंदर आपका amount वापिस लोटा देंगे आपको आपकी bank website के internet banking portal की और redirect किया जाएगा अगर आप UPI के इस्तमाल को option चुनते हैं आपको आपकी UPI ID एंटर करने की जरूरत होगी क्रिपया ये ensure करें कि आप सही UPI ID का इस्तमाल कर रहे हैं आप इसे आपकी UPI app, Google Pay या Phone Pay account पर देख सकते हैं इसके साथ ही ये ensure करें कि UPstox के साथ आपका registered bank account वही है जो आपके UPI app पर primary bank account के तौर पर register किया गया है आपके दुआरा ये एक बार कर लिये जाने पर आपको आपके UPI ID पर एक payment request मिलेगी आपके UPstox account में funds transfer करने के लिए इसे approve करें अगर आपने अपनी UPI का इस्तमाल अन्य आप्स या website के लिए किया है और आपने अपनी 10,000 रुपे से लेके 1,000,000 रुपे तक की daily limit पार कर ली हो ये आपके bank account पर निर्भर करता है तो payment failure से बचने के लिए और funds डालने के लिए बाकी options को चुने अगर आपका transaction fail हो गया हो और आपके bank account में से पैसे deduct हो गए हो तो चिंता ना करें 5 working days के अंदर आपके bank account में पैसे वापस लौड आ दिये जाएंगे और बस हो गया आपके account में funds यानि कि पैसा डालना इतना आसान है और इसे तुरंद किया जा सकता है View payment history टाप के अंदर आप जाकर अपने withdrawals और deposits देख सकते हैं क्या अभी भी आपको कुछ पूछना है हम आपकी सहायता के लिए मौजूद है हमारे support center में जाए और up stocks के साथ आपकी निवेश यात्र को असान बनाने के लिए सबी relevant resources को हासल कीजिए Happy investing!